नमस्कार, स्वागत है आप सभी का EXAMSHALA के youtube channel में। मेरा नाम है HIMANSHU और आज है 3 अक्टूबर। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे current affairs के MCQ। Current affair MCQ के स्टार्ट करने से पहले आज 3 अक्टूबर को क्या खास है पहले हम लोग ये देख लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। 3 अक्टूबर आज के दिन है खास दिन, क्योंकि आज जर्मन का रीयूनिफिकेशन हुआ था। जर्मन का रीयूनिफिकेशन का मतलब क्या है? मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर सेकेंड यानी ख़त्म हुआ, दुनिया दो पार्ट में बट गई थी। पूरे वर्ल्ड दो पार्ट में बट गया था। एक था आपका यूएसए यानी जिसको अमेरिका कहते हैं, और दूसरा यूएसएसआर यानी रशिया। ठीक है, तो आप देखोगे कि यहाँ पर जर्मनी आधा था यूएसएसआर के पक्ष में और आधा था यूएसए के पक्ष में। तो होता क्या है कि 3 अक्टूबर 1990 को यहाँ पर जर्मन में एक दीवार होती है जिसको बर्लिन वॉल के नाम से जाना जाता है, ये देख सकते हैं आप। इसको क्या कर दिया गया था, गिरा दिया गया था, और फिर फेडरल जर्मनी और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जर्मनी पूरी तरीके से क्या हो गए थे, यूनाइट हो गए थे। अब बात यहाँ पर ये आती है, क्या ये जो पॉइंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है? नहीं, ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इम्पॉर्टेंट है नहीं। रीज़न क्या है इसका? देखिए, जब आप कोई भी वनडे एग्ज़ाम देने आएंगे तो जर्मनी के लिए वहाँ पर जर्मनी का रीयूनिफिकेशन पूछे आपसे, ऐसा बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि इंडिया में ही आप देखोगे गवर्नमेंट की स्कीम्स या गवर्नमेंट से रिलेटेड, स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड इतनी न्यूज़ होती हैं जो जर्मनी वगैरह से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं पूछ सकते। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है, बस आप क्या कर सकते हैं, इसके नॉलेज प्रोस्पेक्टिव से अपने लिए याद कर सकते हैं और बस। ठीक है, इसके अलावा और उसमें कुछ नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपसे यह पूछा है कि अभी हाल ही में आपको बताना है कि इंडिया का लार्जेस्ट जो एक मार्केट है, ई मार्केट है ना, e market place tribal product के लिए, वो किसने लॉन्च किया है। ठीक है, नाम उसका आप यहाँ पर लिख लीजिएगा, tribe India. Tribe India e market place है। ये एक ट्राइबल प्रोडक्ट को ई कॉमर्स ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर लेकर आता है। तो ये लॉन्च किसने किया है ये आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है अर्जुन मुंडा, जो हमारे ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं। इन्होंने क्या किया है, अभी हाल ही में ट्राइब इंडिया एक ई मार्केट प्लेस को जारी किया है, है ना। अब यहाँ पर देखेगा जो ई मार्केट प्लेस है ये क्या काम करेगा। ई मार्केट प्लेस ये काम करेगा, यानी आप देखोगे कि ट्राइबल जो हमारे कम्युनिटी हैं, जो ट्राइब्स हैं, ट्राइब कम्युनिटी, उनके पास कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो इंडिजीनियस प्रोडक्ट होते हैं पूरी तरीके से, आप देखोगे कि हाथों के द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट, और ये प्रोडक्ट क्या कर सकते हैं, हम बाई कर सकते हैं कहाँ से, ई मार्केट प्लेस से। और इस, इस ई मार्केट प्लेस को प्रमोट कौन कर रहा है, तो एक सोसाइटी है जिसका नाम है tribal cooperative marketing development federation of India, यानी ट्राइफेड जिसको हम लोग बोलते हैं। ये काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत। तो ये लॉन्च करेगी ई ट्राइब इंडिया, एक ई मार्केट प्लेस जो बिल्कुल काम करेगा जैसे अपना अमेजॉन, स्नैपडील या फिर पेटीएम और गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस काम करते हैं, इसी तरीके से ये भी काम करेगा। ठीक है, तो ये याद रखना है आपको। अच्छा, थोड़ा सा ट्राइफेड के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ट्राइफेड क्या है? Tribal cooperative marketing development federation of India limited. ठीक है, ये एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करती है। और यहाँ पर आप देखोगे कि 1987 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। ठीक है, इसके, इसके लिए एक एक्ट लाया गया था, ministry of welfare and multi state cooperative society act. ठीक है, तो 1984 में एक्ट लाया गया था, उसके बाद 1987 में ये ऑर्गेनाइजेशन क्या हो गई, इस्टेब्लिश हो गई। ठीक है, तो याद रखना है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा tribe India e market place एक बनाया जा रहा है जो ट्राइब से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट हैं उनको बेचने के लिए, ठीक है, ताकि उनकी भी इनकम क्या हो सके, बढ़ सके। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया है, इंटीग्रेटेड किया है पूरी तरीके से one nation one card scheme को। मतलब वन नेशन वन कार्ड एक स्कीम है और कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने इसको अपना लिया है। तो देखिए अभी तक बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट अपना चुके हैं, लेकिन यहाँ पर भी जो रिसेंट हुआ है उसको आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है तमिलनाडु और अरुणाचल प्रदेश, यानी बोथ बी एंड सी। ठीक है, चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग डिटेल से जानते हैं। वन नेशन वन कार्ड ये तमिलनाडु और अरुणाचल प्रदेश को इंटीग्रेटेड करने के बाद प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे कि इंडिया में 26 स्टेट और यूनियन टेरिटरी हो चुकी हैं जो one nation one card scheme को क्या कर चुकी हैं, अपना चुकी हैं। अब यहाँ पर देखोगे one nation one card scheme है क्या? ये एक ऐसी स्कीम है जो inter state portability of ration cards को प्रमोट करती है। Inter state portability of ration card का मतलब यहाँ पर ये है कि जैसे मान लो कोई भी पर्सन यूपी में रहता है, ठीक है, और उसके बाद वो कहीं दूसरे राज्य में चला जाता है, महाराष्ट्र में चला जाता है, तो वो एक ही राशन कार्ड से महाराष्ट्र में भी क्या कर सकता है, सरकारी दुकान से राशन खरीद सकता है। ठीक है, वो भी क्या होगा, मार्जिनल प्राइस पर, यानी बहुत ही कम प्राइस पर उसको मिलेगा। तो इससे क्या होगा कि जो migratory national food security act 2013 है, इसमें जो बेनिफिशरीज हैं उनका कोटा बना रहेगा और उन्हें पर्याप्त मात्रा में फूड ग्रेन मिलेगा। इससे क्या बेनिफिट हो सकते हैं? बेनिफिट ये हो सकते हैं कि हमारी जो ट्रांसपेरेंसी है वो आएगी, यानी सभी को देखिए, जैसे मान लो होता है क्या, एक पर्सन है एक पर्सन जो अभी अपना गांव छोड़ चुका है, ठीक है, और वो किसी दूसरे शहर में यानी सिटी में रहता है जाके, तो सिटी में रहने के बाद अब क्या होता है, यानी उसका अगर राशन कार्ड विलेज में है तो विलेज में वाले बंदे को क्या कर सकता है, विलेज वाला बंदा उसके राशन कार्ड से राशन लेता रहेगा और इस सिटी वाले को पता नहीं चलेगा। तो अब होगा क्या, चाहे वो विलेज में रहे या सिटी में रहे, कहीं पर भी जाके वो राशन अपना ले सकता है विद द जो अपना ऑथेंटिकेशन है आधार कार्ड उसके द्वारा। आइडेंटिफिकेशन बढ़िया है, आधार कार्ड का आइडेंटिफिकेशन चलेगा, साथ साथ में आपका आधार इनेबल है तो उसके साथ में, और फूड सिक्योरिटी मेंटेन होगी, यानी हमारे यहाँ पर जो पुअर क्लास जो कम्युनिटी है उनके लिए आप देखोगे कि ये काफ़ी एक अहम रोल है कि उन्हें हर महीने राशन मिलता है सरकारी दुकान से और वो भी सस्ते रेट पर, तो फूड सिक्योरिटी एक मेंटेन हो सकती। साथ साथ में जो हमारा एजेंडा है 2030 का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, उसका goal number second zero hunger है ना, जीरो हंगर को हम भी क्या कर पाएंगे, एलिमिनेट कर पाएंगे। अच्छा, यहाँ पर एक बात आती है कि जो वर्ल्ड हंगर रिपोर्ट है, वर्ल्ड हंगर रिपोर्ट में इंडिया की जो पोजीशन है, इंडिया की पोजीशन 102, वो भी हमारी सुधरेगी, ठीक है, इसके भी सुधरने के आसार, क्योंकि आप देखोगे कि वो जो वन नेशन वन कार्ड के अंतर्गत कोई भी राशन कार्ड पर अब कोई भी न्यूट्रिएंट्स से रिलेटेड या फिर अच्छे प्रोडक्ट वहाँ पर गवर्नमेंट देने की योजना बना रही है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में माई सहेली एक जो है एक ऑपरेशन है और ये माई सहेली ऑपरेशन वुमेन पैसेंजर्स के लिए है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है the South Eastern Railway. The South Eastern Railway इन्होंने अभी हाल ही में माई सहेली एक वो जो है ऑपरेशन लॉन्च किया है। आप देखोगे कि माई सहेली ऑपरेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि ये एक ऑपरेशन चलाया जा रहा है, एक सिर्फ पायलट प्रोजेक्ट की तरीके से ट्रायल किया जा रहा है। इसमें क्या होगा कि ट्रेन में वुमेन्स की सिक्योरिटी के लिए, वुमेन पैसेंजर्स के लिए यहाँ पर माई सहेली ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा। इसमें क्या होगा कि ट्रैवल करते समय अगर किसी भी वुमेन पैसेंजर को परेशानी होती है तो उसके लिए माई सहेली ऑपरेशन के अंतर्गत वो कॉल कर सकती है, ठीक है। तो इसके लिए पायलट प्रोजेक्ट अभी चलाए जाएंगे सिर्फ तीन ट्रेनों में, जो हावड़ा से यशवंतपुर दुरंतो स्पेशल है, साथ साथ में हावड़ा अहमदाबाद स्पेशल या हावड़ा मुंबई स्पेशल ट्रेन में ये 18 सितंबर से ये प्रोग्राम चल रहा है, ठीक है। तो याद रखना है साउथ ईस्टर्न रेलवे इन्होंने भी हाल ही में लॉन्च किया है ऑपरेशन जिसका नाम है माई सहेली। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा है कि हाल ही में किस बैंक ने लॉन्च किया है ग्रीन टीक इनिशिएटिव जिसका नाम है आईबीई नोट। आईबीई नोट अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है किस बैंक के द्वारा, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है इंडियन Bank. इंडियन Bank ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है एक ग्रीन इनिशिएटिव आईबीई नोट। ये क्या करेगा? पूरी तरीके से पेपरलेस वर्किंग एनवायरनमेंट को प्रमोट करेगा। ठीक है, याद रखना है आपको, पूरी तरीके से पेपरलेस वर्किंग एनवायरनमेंट को क्या करेगा, ये प्रमोट करेगा। ठीक है, तो याद रखना है ई इंडियन Bank ने भी हाल ही में लॉन्च किया है। इंडियन इंडियन Bank का हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये बताइए फटाफट। तो इंडियन Bank का हेडक्वार्टर है, आपको याद रखना है कहाँ पर, चेन्नई में। ठीक है, चेन्नई में आज इसका हेडक्वार्टर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा है कि अभी हाल ही में Ambedkar social innovation and incubation mission ये भी हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो Ambedkar social innovation and incubation mission के अंतर्गत क्या है इसके बारे में बात करेंगे। पहले आपको इसका आंसर बताना है, इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर है श्री थावरचंद्र गहलोत। ये हमारे क्या है, social justice and empowerment minister हैं, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री हैं। इन्होंने भी हाल ही में लॉन्च किया है क्या, Ambedkar social innovation and incubation mission. इसके अंतर्गत क्या है, तभी देखिए इसके अंतर्गत जो शेड्यूल कास्ट हैं उनको वेंचर कैपिटल की अगर ज़रूरत होती है, ठीक है, वेंचर कैपिटल फंड के लिए, तो इसके लिए मिशन जारी किया गया। साथ साथ में उनके हायर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, ठीक है, तो इसके लिए Ambedkar social innovation and incubation mission launch किया गया है। किसके द्वारा? थावरचंद गहलोत के द्वारा। ठीक है, और ये प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे कि राज्यसभा में पोजीशन लीडर है, राज्यसभा में पोजीशन के लीडर यानी पक्ष के नेता थावरचंद गहलोत हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा है कि किस कंपनी ने भी लॉन्च किया है स्मॉल स्ट्रॉन्ग कैंपेन। ऑप्शन आपके सामने है माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, फेसबुक या फिर ट्विटर। तो इसका सही आंसर है गूगल इंडिया। गूगल इंडिया ने भी हाल ही में स्मॉल स्ट्रॉन्ग कैंपेन लॉन्च किया है। इसका सही आंसर, इस, इसका मतलब क्या है स्मॉल स्ट्रॉन्ग कैंपेन का? तो मेक स्मॉल स्ट्रॉन्ग कैंपेन का मतलब यहाँ पर यह है कि जो स्मॉल बिजनेस है उनको पूरी तरीके से डिमांड देना। डिमांड कैसे देंगे? जब उनके पास बढ़िया कस्टमर बेस आएगा, कस्टमर सपोर्ट अच्छा होगा, तब उनकी डिमांड बढ़ेगी। और डिमांड को इन्हेंस करने के लिए गूगल इंडिया ने भी हाल ही में मेक स्मॉल स्ट्रॉन्ग ये ऐप, ये जो कैंपेन है ये लॉन्च किया है 30 सितंबर के। ठीक है, तो याद रखना है मेक स्मॉल स्ट्रॉन्ग किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? गूगल के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा है कि हाल ही में नया लोगो लॉन्च किया गया है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का, किसने लॉन्च किया है ये आपको बताना है। तो हमारे देखिए स्पोर्ट्स मिनिस्टर यानी किरण रिजिजू, इन्होंने भी हाल ही में लॉन्च किया है क्या, एक नया लोगो, ये नया लोगो है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन कब बनी। तो ये ऑर्गेनाइजेशन 1984 में सेटअप हुई है ना, under the department of sport government of India के अंतर्गत ये क्या ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की गई थी, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा है कि किस कंपनी ने भी हाल ही में लॉन्च किया है साइबर इंश्योरेंस कवर, ठीक है। याद रखना है आपको साइबर इंश्योरेंस कवर किसने भी हाल ही में लॉन्च किया है। तो साइबर इंश्योरेंस कवर लॉन्च किया है फ्लिपकार्ट और यानी Bajaj Allianz, both A and B. क्या है cyber insurance cover? Cyber insurance cover का मतलब आप देखोगे कि अभी हाल ही में डिजिटल सुरक्षा और ग्रुप को इंश्योरेंस को प्रमोट करते हुए, यानी अभी प्रेजेंट टाइम पर आप देखोगे कि जो साइबर फ्रॉड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए। तो साइबर अटैक और साइबर फ्रॉड को ध्यान में रखते हुए ये एक इंश्योरेंस लॉन्च किया गया है। आप अगर इंश्योरेंस करा लेते हो तो आपको कोई भी दिक्कत अगर होती है, मान लो साइबर अटैक से रिलेटेड या साइबर फ्रॉड से रिलेटेड, तो आपका ये इंश्योरेंस के द्वारा आपको वहां पर पैसा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, फ्लिपकार्ट और बजाज एलियांज के द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च किया है साइबर इंश्योरेंस कवर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा है कि किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा भी हाल ही में लॉन्च किया गया है पाटा, मतलब किस स्टेट गवर्नमेंट ने भी हाल ही में जीता है पाटा ग्रांड अवार्ड 2020। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है केरला, ठीक है। याद रखना है केरला इसका सही आंसर है। केरला ने अभी हाल ही में, केरला का एक टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है human by nature print campaign, इन्होंने भी हाल ही में prestigious Pacific Asia travel association का एक अवार्ड जीता है 2020 का फॉर द मार्केटिंग, ठीक है। तो पाटा अवार्ड 2020 ये किसके द्वारा दिया जाता है? ये अभी सेरेमनी इसकी हुई थी बीजिंग में, और ये दिया जाता है, अपना स्पॉन्सर किया जाता है मकाओ गवर्नमेंट टूरिस्ट ऑफिस के द्वारा, यानी एमजीटीओ के द्वारा, ठीक है। तो ये अभी इस बार किसको दिया गया है? केरला टूरिज्म को दिया गया है, जहां पर एक एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है human by nature print campaigns, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन पर आपको यहाँ पर ये बताना है कि पीएम मोदी ने भी हाल ही में इनॉग्रेट किया है क्या global summit on AI. AI का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो किस डेट को लॉन्च किया है ये आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है, मतलब किस डेट को लॉन्च करेंगे, अभी तो आज थर्ड अक्टूबर है, किस डेट को लॉन्च करेंगे आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है पाँच अक्टूबर। पाँच अक्टूबर को इसको लॉन्च करेंगे। क्या होगा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम प्रमोट करने के लिए एक प्रोग्राम है जिसका नाम है रेस ट्वेंटी ट्वेंटी। इसका फुल फॉर्म है responsible AI for social empowerment twenty. इसका मतलब है कि हम पूरी तरीके से एआई के जरिए यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए हम वो जो वुमेन है, मतलब वुमेन है साथ में जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन सभी को क्या करें, एम्पावर कर पाएँ। तो लगभग वन बिलियन प्लस इंडियन को पूरी तरीके से एम्पावर करने के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया था राइज टू ट्वेंटी ट्वेंटी, और ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत चलाया जा रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ministry of electronic and information technology और साथ साथ में नीति आयोग, इन दोनों के द्वारा चलाया जा रहा प्रोग्राम है। तो इसका भी हाल ही में एक समिट होना है, कब से, पाँच अक्टूबर से नौ अक्टूबर दो हज़ार बीस के बीच में, ठीक है, याद रखना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज के इस सेशन में इतना ही। Thank you, thank you for watching. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, and thank you, thank you for watching.